दोस्तों, दुनिया इतनी एडवांस हो चुकी है और दुनिया में बहुत सी ऊंची ऊंची बिल्डिंगें बन चुकी है जो कि उनके बड़े बड़े शहरों में आपको देखने को मिल जाएंगी, जिनको स्काई स्क्रैपर्स बोलते हैं। ये स्काई स्क्रैपर्स चीन के पास सबसे ज़्यादा है। वो ये दिखाना चाहता है कि वो कितना एडवांस हो चुका है, क्योंकि उसके आधे से कम, आधे या आधे से लगभग तो उसके स्काई स्क्रैपर्स खाली ही पड़े हुए हैं। और भारत इतना बड़ा देश होने के बावजूद भी इतने कम स्काई स्क्रैपर्स क्यों लिए हुए हैं, वो बहुत ज़्यादा क्यों नहीं बनाता और इसको कौन रोकता है, बताएंगे आपको इस वीडियो को लास्ट में कि इंडिया स्काई स्क्रैपर्स क्यों नहीं बनाता और कौन इसको रोकता है। देखिए, चाइना के पास नौ सौ इक्यासी स्काई स्क्रैपर्स हैं, यूएई के पास एक सौ सैंतीस स्काई स्क्रैपर्स हैं, इंडोनेशिया के पास अड़तालीस स्काई स्क्रैपर्स हैं और सिंगापुर के पास तैंतीस है, बल्कि इंडोनेशिया के पास इनकी संख्या ज़्यादा है। अब हम बात करते हैं अपने इंडिया की। इंडिया में इनकी संख्या सिर्फ चौबीस है, जो कि बहुत ही कम है, क्योंकि भारत इतना बड़ा देश है फिर भी इसमें चौबीस ही स्काई स्क्रैपर्स हैं, जो कि अस्सी परसेंट स्काई स्क्रैपर्स तो मुंबई में ही हैं। लेकिन अब अमेरिका तो हवा में लटकता हुआ एस्ट्रॉयड टावर बना रहा है, जो कि कुछ ऐसा दिखेगा। लेकिन हमारा इंडिया फिर भी ऐसे क्यों दिखता है? ये छोटी छोटी बिल्डिंग क्यों है हमारे देश में, ऊंची बिल्डिंग क्यों नहीं बनती? इसका अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि पुणे पुणे 1960 में इतना एरिया था जो कि 700 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ था। उसके बाद उसके आसपास के 23 गांव धीरे धीरे डेवलप हुए और होते ही चले गए, जिसके बाद अब 2022 में पुणे 10 गुना यानी 7000 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। और भी बड़ी बड़ी सिटीज़ जैसे सूरत, अहमदाबाद, दिल्ली, एनसीआर में इसका बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हुआ है। और ये सब हुआ है इंडिया के स्पेशल अर्बन प्लानिंग से, यानी द हॉरिजॉन्टल स्प्रेड से। बात करें 1950 की तो इंडिया हाल ही में आज़ाद हुआ था और सरकार को रैपिड डेवलपमेंट करना था और लोगों को हाउसिंग प्रोवाइड भी करवाना था। लेकिन उस समय के आर्किटेक्ट चार्लिस कैरिया का कहना था कि फ़ायदा इसमें नहीं होगा कि शहर में लंबी इमारतें बने, बल्कि फ़ायदा इसमें होगा कि शहर में लो राइज इमारतें बने। इसमें दो फ़ायदे होंगे, क्योंकि इमारतें जल्दी तैयार होंगी और वर्टिकली नहीं बल्कि हॉरिजॉन्टली इमारतें बनानी चाहिए। इसमें गरीब जल्दी शिफ्ट हो पाएंगे और जल्दी इसको खरीद सकेंगे, जो कि गरीब के लिए अफोर्डेबल भी रहेगा। ये सही था या गलत पता नहीं, लेकिन उस समय अप्रूव कर लिया गया। इनफैक्ट दिल्ली की longest CM service Shila Dikshit ने तो ये तक कह दिया था कि जब तक मैं जिंदा रहूंगी तब तक दिल्ली में हाई राइज इमारतें नहीं बनने दूंगी। लेकिन मुंबई में भारत की सबसे ज़्यादा स्काई स्क्रैपर्स हैं। मुंबई में 80 परसेंट स्काई स्क्रैपर्स हैं, क्योंकि ये एक आइलैंड है और चारों तरफ से घिरा हुआ है पानी से। मुंबई टॉप टॉप सिटी कहलाती है, लेकिन इंटरनेशनल लेवल पर ये बहुत ही पीछे है। और यही कारण है कि एफएसआई एफएसआई ही इतना ज़्यादा हो जाता है कि वो बिल्डर के लिए बहुत ही बड़ी चुनौती बन जाती है, क्योंकि स्काई स्क्रैपर्स में बहुत ही ज़्यादा वक्त लगता है, उसका डिज़ाइन, उसका इंटीरियर कॉन्ट्रैक्ट और अप्रूवल, क्योंकि सरकार के परमिशन लेने में ही बिल्डिंग से बनाने से ज़्यादा समय लग जाता है। अब एफएसआई क्या होता है ज़रा इसे समझ लीजिए। एफएसआई गवर्नमेंट की एक अप्रूवल होती है जो डिसाइड करती है कि बिल्डिंग कितनी ऊंची होनी है और किस सिटी में कितनी ऊंची बिल्डिंगें बन सकती है, उसको एफएसआई बोला जाता है। मान लीजिए एक हज़ार स्क्वायर मीटर की एक बिल्डिंग बनानी है जिसका एरिया है एक हज़ार स्क्वायर मीटर और वो दो सिटीज़ में बनानी है। सिटी ए में है एफ एस I one और सिटी बी का एफ एस I है टू। सिटी ए में तो हो गया वन बाय थाउजेंड और सिटी बी में हो गया टू बाय थाउजेंड, क्योंकि सिटी ए में तो हम एक ही मंजिल बना सकते हैं और सिटी बी में एफ एस I to है तो हम टू फ्लोर्स बना सकते हैं। तो हुआ ना सिटी बी में टू फ्लोर्स का मतलब एक फ्लोर का ज़्यादा फ़ायदा। स्काई स्क्रैपर्स बनाने के लिए सिटी के एफएसआई को देखना पड़ता है। अब आप इसमें ज़रा इस सिटीज़ के एफएसआई को देख लीजिए, वर्ल्ड का कितना है और अपने इंडिया में दिल्ली और बम्बई का कितना है, जो कि दुनिया के मुकाबले बहुत ही कम है। लेकिन भारत में एक ऐसा सिटी है जहां पर एफएसआई की पाबंदी नहीं है, वो है Hyderabad. लेकिन स्काई स्क्रैपर को चलाने के लिए पावर, बहुत ज़्यादा पावर की ज़रूरत पड़ती है और Hyderabad में इतनी पावर की सुविधा नहीं है। स्काई स्काई स्क्रैपर्स की एक बड़ी चुनौती ये भी है कि एएआई की रिस्ट्रिक्शंस बहुत ज़्यादा हैं, जो कि एयरपोर्ट बनाने का काम करती है। वो अप्रूवल जो देती है उसकी अप्रूवल बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है, उसके बिना बिल्डिंग्स नहीं बन सकती, क्योंकि एएआई ही ऊंचाई बिल्डिंग की तय करती है और बिल्डर को एएआई की मंजूरी लेनी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और कुछ स्काई स्क्रैपर्स हमारी सोच की वजह से भी नहीं बन पाते, क्योंकि गांव के और छोटे शहरों के लोगों को लगता है कि वो बड़े-बड़े बिल्डिंग्स के अपार्टमेंट में बंद महसूस करते हैं, उनको वो उनको काफ़ी छोटे लगते हैं। स्काई स्क्रैपर्स ना बनाने की एक बड़ी वजह ये भी है क्योंकि स्काई स्क्रैपर्स में काफ़ी कार्बन पैदा होता है, काफ़ी कार्बन छोड़ता है, इसलिए दूसरे देश भी वर्टिकली नहीं बल्कि हॉरिजॉन्टली इंडिया की तरह बिल्डिंग्स बना रहे हैं। चाइना ने इतनी ऊंची ऊंची बिल्डिंग स्काई स्क्रैपर्स बना तो दिए, लेकिन अब उसने ये स्काई स्क्रैपर्स बैन कर दिए हैं, क्योंकि ये स्काई स्क्रैपर्स ये स्काई स्क्रैपर्स बहुत ही ज़्यादा कार्बन छोड़ते हैं, इसीलिए चाइना ने भी इनको बैन कर दिया है। दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। ऐसी और बढ़िया वीडियो के लिए दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी कमेंट और शेयर करके ज़रूर बताना। ऐसी और नॉलेजेबल वीडियो के लिए इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।